ओम का नियम क्या है और इसकी सीमाएँ लिखना बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है दसवीं विज्ञान के अंदर और बारहवीं physics के अंदर। क्या है ओम का नियम? जैसे कोई भी बंद विद्युत परिपथ है, जैसा कि यहाँ पर यह दिखाई दे रहा है कि एक बंद विद्युत परिपथ है और इसमें एक ये जो धातु का तार मान लीजिए यहाँ लगाया गया है, तो इसके सिरों पर जो विभवांतर आएगा, यहाँ पर वी आपको दिखाई दे रहा होगा रेड में, तो ये इसके सिरों पर विभवांतर है, ये इसमें प्रवाहित धारा आई के अनुक्रमानुपाती होगा। मतलब अगर कोई बंद विद्युत परिपथ है और उसमें कोई धातु का तार इस तरीके से लगा रखा है तो उसके सिरों पर जो विभवांतर आएगा वो उसमें प्रवाहित धारा के अनुक्रमानुपाती होगा। उस समय धातु के तार की भौतिक अवस्था जैसे लंबाई, ताप आदि बदलना नहीं चाहिए। तो क्या है ओम का नियम कि V जो है वो I के अनुक्रमानुपाती होगा। मतलब इस बंद विद्युत परिपथ में ये जो धातु का तार है इसके सिरों पर उत्पन्न विभवांतर जो है V, वो उसमें प्रवाहित धारा I के अनुक्रमानुपाती होगा। अब इसमें अगर आप अनुक्रमानुपाती का निशान हटा देंगे तो ये बराबर लगकर एक कांस्टेंट आ जाएगा R, तो V बराबर हो जाएगा आर आई, जहां R को हम कहेंगे कि ये जो R है ये क्या है आपका चालक का, या जो भी आप तार दे रखे हैं उस तार का प्रतिरोध है। और ये ओम के नियम का हमारा सूत्र बन जाता है R is equal to V upon I। अगर एग्जाम में पूछते हैं तो हमें इसे लिखना चाहिए। अब यहाँ से कक्षा दसवीं के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण बात मैं बता रहा हूँ कि जैसे वहाँ पर कुछ रूढ़ चिन्ह आते हैं, संकेत बनाने के लिए आते हैं, तो इस चित्र को अगर आप तैयार कर लेते हैं तो कई सारे संकेत आपके तैयार हो जाते हैं। जैसे एक ये बैटरी का संकेत हो जाता है, दूसरा ये वाला बंद कुंजी का संकेत हो जाता है जिसमें ऐसे आप दोनों तरफ से कोष्टक लगाकर एक बिंदु लगा देते हैं बीच में। ये आपका तीसरा वाला जो है ये धारा नियंत्रक या परिवर्ती प्रतिरोधक का आपका रूढ़ चिन्ह हो जाता है। ये आपके वोल्ट मीटर का रूढ़ चिन्ह हो जाता है वी वाला, और ये आपका ए वाला जो है वो अमीटर का हो जाता है, आर वाला प्रतिरोधक का हो जाता है। तो इस तरीके से आप बहुत सारे, ये प्रतिरोधक हो गया और ये अमीटर, तो देखिए छः हो गए, एक दो तीन चार पाँच और छः। तो इस अकेले चित्र में छः रूढ़ चिन्ह भी आपके तैयार हो जाएंगे। तो एग्जाम के लिए आपके दो प्रश्न यहाँ से बनकर तैयार हो रहे हैं। और इस ओम के नियम की सीमाएं क्या है कि आप बार बार धातु शब्द का इस्तेमाल कर रहे हैं, मतलब यह नियम केवल धातु चालकों के लिए सत्य है। और यहाँ देखिए कंडीशन लिखी है कि धातु के तार की भौतिक अवस्था जैसे लंबाई, ताप, मोटाई और उसका पदार्थ अपरिवर्तित रहना चाहिए, तो ये इसकी सीमाएं भी हो जाएगी। और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, कई कई बार परीक्षा में आ चुका है। धन्यवाद।